नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपके AIIMS BSc nursing and paramedical के एंट्रेंस एग्जामिनेशन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है। मैंने ऑलरेडी आपको काफ़ी सारे वीडियोस प्रोवाइड करवा रखे हैं। ये सारे क्वेश्चंस आपके बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल के प्रीवियस ईयर जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाए गए थे उनमें पूछे गए हैं। तो ये English और हिंदी दोनों लैंग्वेज में है। English वाले कैंडिडेट English में रीड कर सकते हैं, हिंदी वाले हिंदी में। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए और कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइए आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हो रहे हैं। और दोस्तों, अगर आपके कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। लास्ट टाइम ड्यूरेशन में आप जितना ज़्यादा OBJECTIVE पे फोकस करेंगे उतना ही ज़्यादा आपका स्कोर है वो अच्छा रहेगा। आप थ्योरी पे फोकस ना करके OBJECTIVE क्वेश्चंस पे फोकस करें और चैप्टर वाइज आपको OBJECTIVE क्वेश्चन वो सोल्व करने हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आपको MOCK TEST अवेल करके MOCK TEST पे आपको फोकस करना है। उस बेसिस पे आपकी जो वीकनेस है, स्ट्रेंथ है, उनको आप समझ सकते हैं और साथ ही आपका जो पेपर पैटर्न है वो भी आप समझ सकते हैं। तो आपकी OBJECTIVE E-BOOK और MOCK TEST PAPER है, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया गया है, तो वो ज़रूर अवेल करें। लास्ट टाइम ड्यूरेशन में ये आपके लिए रामबाण की तरह कार्य करेगी। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपका, तरल से भरा हुआ गुहा कोटर कैविटी एंट्रम किसमें पाया जाता है? तो ऑप्शन ए है तृतीय पुटक फॉलिकल, द्वितीय पुटक फॉलिकल, प्राथमिक डिम्बाणुजनक कोशिका जिसे अंडक कहते हैं, प्राथमिक पुटक फॉलिकल। तो दिए गए में से आपको करेक्ट आंसर देना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आपका तृतीय पुटक follicle, option number A correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एस्कॉर्बिक अम्ल को किसके रूप में भी जाना जाता है? तो vitamin B, vitamin D, vitamin C या vitamin A. Vitamin C correct answer हो जाएगा। विटामिन सी के रूप में भी एस्कॉर्बिक अम्ल को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, कैरोटीन से बनने वाले विटामिन का नाम बताइए जो एक वनस्पति वर्णक है। तो विटामिन बी है, विटामिन डी, विटामिन सी या विटामिन ए। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका इसका विटामिन ए है, जो कैरोटीन से बनने वाले विटामिन है, जो एक वनस्पति वर्णन भी है, विटामिन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, उस निर्मित वाहिनी का नाम बताइए जब पित्ताशय वाहिनी सिस्टिक डक्ट यकृत वाहिनी के साथ जुड़ जाती है। ऑप्शन ए है आपका हेपेटोपैंक्रियाटिक डक्ट या pancreatic duct, common bile duct या सेलिवरी डक्ट। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आपका मूल पित्त वाहिनी, जिसे कॉमन बाइल डक्ट भी कहते हैं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, dermatitis, diarrhoea and dementia are symptom of the deficiency of. तो त्वक शोथ, दस्त, मनोभ्रंश निम्न की कमी के कारण होता है। तो हिंदी में ये वर्ड होते हैं काफ़ी डिफिकल्ट होते हैं, इनको समझने के लिए English में ही रीड करना होता है। तो ये आप देख सकते हैं इसका। तो त्वक शोथ, दस्त और मनोभ्रंश निम्न की कमी के लक्षण है। तो कौन से विटामिन की कमी के लक्षण की वजह से होता है? Vitamin A, vitamin C, vitamin B three या विटामिन के। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका option number third, vitamin B three की कमी के लक्षण है ये इन सभी के। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पेट और पाचनांत्र की संधि पर पाई जाने वाली वृत्ताकार मांसपेशी निम्न होती है। तो ऑप्शन ए है अवरोधनी गुदा, कार्डियक अवरोधनी, माइसनर प्लेक्सस या जठर निर्गम अवरोधनी। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी, जठर निर्गम अवरोधनी, option number D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पित्तपिंड कॉर्पस ल्यूटियम किससे निर्मित होता है? तो प्राथमिक पुटक फॉलिकल से, द्वितीय पुटक फॉलिकल से, ग्राफियन पुटक फॉलिकल से या तृतीयक पुटक फॉलिकल से। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आपका ग्राफियन पुटक फॉलिकल से पित्तपिंड या कॉर्पस ल्यूटियम का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा पुरुष द्वारा उपयोग किया जाने वाला संतति नियमन विधि गर्भ निरोधक डिवाइस है? कॉपर टी, डायफ्राम, कंडोम, मुगोली। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका,
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन एक बहिस्रावी स्राव एक्सोक्राइन सिक्रेशन है? ऑक्सीटोसिन, स्लाइवा, थायरोक्सिन या वैसोप्रेसिन। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका स्लाइवा, लार, option number B correct answer होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, परिधीय तंत्रिका तंत्र में तंत्रिका कोशिकाओं न्यूरॉन्स के द्रव्यमान को क्या कहा जाता है? तो केंद्र, न्यूक्लाई या ट्रैक्ट प्रणाली, तंत्रिका नर्व या गैंग्लिया नाड़ी ग्रंथि। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका नाड़ी ग्रंथि या ganglia, option number D correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जनसंख्या में अधिकांशतः युवा आयु वर्ग के लोगों के होने का अर्थ है कि मृत्यु दर उच्च है, जन्म दर और मृत्यु दर दोनों समान है, जन्म दर उच्च है या जन्म दर कम है। करेक्ट आंसर हो जाएगा birth rate is high, option number C correct answer होगा, जन्म दर उच्च है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, मादा में अंडोत्सर्ग का कारण निम्न को माना जाता है। ऑप्शन ए है केवल अग्र पीयूषिका एंटीरियर पिट्यूटरी द्वारा एफएसएच को रोकना और एलएच स्राव को उत्तेजित करना। ऑप्शन आपका सी है केवल लिकर पुटक फोलिकुलाई के लवण के सांद्रण में वृद्धि, केवल परासरण दाब में वृद्धि, ग्राफी पुटक ग्राफियन फॉलिकल का टूटना, और आपका नेक्स्ट ऑप्शन है ऑल ऑफ these. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा all of these, option number B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अंतःप्रजनन अवनमन इनब्रीडिंग डिप्रेशन को दूर करने का सबसे अच्छा तरीका है क्रॉस ब्रीडिंग है या आउट ब्रीडिंग है, आउट क्रॉसिंग है या अंतर्जातीय संकरण है। करेक्ट इसका आंसर हो जाएगा बहिसंकरण, आउट क्रॉसिंग है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा इन सिटू संरक्षण के तहत शामिल नहीं है? Which one of the following is not included under in situ conservation? तो नेशनल पार्क, सेंचुरी या पवित्र उपवन या बॉटनिकल गार्डन। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका botanical garden, option number D इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन सी निएंडरथल मानव की विशेषता नहीं है? अपने शरीर की सुरक्षा के लिए चमड़े का प्रयोग करते थे, उन्होंने गुफा कला को विकसित किया, वे मृतकों को दफनाते थे, मस्तिष्क का आकार 1400 सीसी है। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपने शरीर की सुरक्षा के लिए चमड़े का प्रयोग करते थे, तो ये विशेषता नहीं थी जो निएंडरथल मानव थे उनके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा वर्गीकरण टैक्सोनॉमिकल सहायक किसी क्षेत्र में पाई जाने वाली प्रजातियों के नाम नामों की पहचान करने हेतु जानकारी प्रदान करता है? ऑप्शन ए है मैनुअल नियामक पुस्तक या आपका कैटलॉग्स, वर्गक संग्रह, वनस्पति समूह फ्लोरा या मोनोग्राफ। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मैनुअल, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैविक वर्गीकरण में पदानुक्रम का सही क्रम है, तो आपको इसमें जो हायरार्की है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में तो वो पहचानना है इसमें। तो जगत, वर्ग, गण, संघ, कुल, वंश, जाति, तो इनमें से आप देख सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी, जगत होगा, संघ, वर्ग, गण, कुल, वंश और जाति। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एड्स वाले व्यक्ति में यह तंत्र कौन सा सिस्टम विफल हो जाता है? तो डाइजेस्टिव हो जाता है आपका, या फुफ्फुसी, या पल्मोनरी, नर्वस सिस्टम या डिफेंस सिस्टम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डिफेंस, ये इसमें विफल हो जाता है जो एड्स से पीड़ित व्यक्ति के। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन सा संवहनी संबंध जो पाचन मार्ग, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट और यकृत के बीच मौजूद होता है? ऑप्शन ए है आपका hepatopancreatic duct, renal portal system, hepatic sinusoids या हेपेटिक पोर्टल सिस्टम। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा hepatic portal system, option number D correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्री do chat syndrome एक ऑटोसोमल आनुवंशिक विकार जो निम्न के कारण होता है। तो आपका अभियोजन, विलोपन, उत्परिवर्तन या द्विगुणन। तो डिलीटेशन, विलोपन के कारण ये जो आनुवंशिक विकार है ये हो जाता है। Option number B correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वह उपकरण जो फुफ्फुसीय प्रकार प्रकार्य के नैदानिक आकलन में मदद करता है, स्पेगनोमीटर, अमीटर, बैरोमीटर या स्पीरोमीटर। करेक्ट आंसर होगा आपका spirometer, option number D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, ग्लियल कोशिकाएं में सबसे प्रचुर कोशिकाएं होती है, फेफड़ों, गुर्दा, पित्ताशय या तंत्रिका तंत्र। तो ग्लियल कोशिकाएं तंत्रिका तंत्र में सबसे प्रचुर कोशिकाएं होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दिए गए ऑप्शन में से आपको करेक्ट आंसर देना है कि इनमें से किसके अलावा सरीसृपों में तीन कक्षीय हृदय होता है। तो थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है इनमें, लिजर्ड में, छिपकली में भी होता है, स्नैक में, मगरमच्छ में या कछुआ में। करेक्ट आंसर हो जाएगा मगरमच्छ में। तो मगरमच्छ के अलावा सरीसृपों में तीन कक्षीय हृदय कोश होता है, इसमें हृदय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन सा कैंसर का इलाज नहीं है? तो कीमोथेरेपी से कर सकते हैं, फिजियोथेरेपी, इम्यूनोथेरेपी या विकिरण चिकित्सा। तो रेडिएशन थेरेपी से भी कर सकते हैं, इम्यूनोथेरेपी से भी कर सकते हैं, कीमोथेरेपी से तो, लेकिन फिजियोथेरेपी से है वो कैंसर का इलाज नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मृत्यु दर की तुलना में जन्म दर की, जन्म की उच्च दर दर्शाने वाली जनसंख्या दर्शाती है, परिवर्तित वृद्धि या ह्रासमान डिक्लाइन ग्रोथ या शून्य जनसंख्या वृद्धि या चरघातांकी है एक्सपोनेंशियल ग्रोथ। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका आपका चरघातांकीय वृद्धि, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जल वैद्युतिक कण संचलन के पश्चात पृथक हुए डीएनए खंडों फ्रेगमेंट को केवल आपको जो आपको फिल इन द ब्लैंक्स दिया कि पश्चात कल्पित किया जा सकता है। तो ऑप्शन दिए गए पराबैंगनी प्रकाश के संपर्क में आने से चमकीले नारंगी रंग के बैंड के रूप में एथिडियम ब्रोमाइड अभिरंजन। ऑप्शन बी है आपका पराबैंगनी विकिरण के संपर्क में आने से नीले रंग के बैंड के रूप में मेथाइलिन ब्लू में अभिरंजन। ऑल ऑफ these above या आपका फोर्थ ऑप्शन है पराबैंगनी प्रकाश के संपर्क में आने से नीले रंग के बैंड के रूप में एथियम ब्रोमाइड में अभिरंजन। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका पराबैंगनी संपर्क में आने से चमकीले नारंगी रंग के बैंड के रूप में एथिडियम ब्रोमाइड में अभिरंजन, ये ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एमनियोसेंटेसिस भ्रूण के लिंग आनुवंशिक विसंगतियों और जैव रासायनिक असामान्यताओं को निर्धारित करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले एक प्रसव पूर्व निदान निरीक्षण पर आधारित होता है। तो है एमनियोटिक तरल में गुणसूत्र पर रूप से कैरियोटाइपिंग या कोरियोनिक विलस सैंपलिंग, नाभिरज्जु रक्त सैंपलिंग या अल्ट्रासाउंड। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका आपका द एमनियोटिक तरल में गुणसूत्र पर रूप कैरियोटाइपिंग, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बहुबीजता पॉलीस्पर्मी के लिए फास्ट ब्लॉक निम्न के कारण होता है। ऑप्शन है पित्तक झिल्ली, विटेलिन मेम्ब्रेन पर बंधनकारी ग्राहिताओं की निष्क्रियता। ऑप्शन बी है एन ए प्लस का अंतर्वाह और सी ए प्लस का बहिर्वाह। Option C N A plus का अंतर्वाह और डिम झिल्ली का विध्रुवण, और डी ऑप्शन है एन ए प्लस का बहिर्वाह और डिम झिल्ली का विध्रुवण। तो यहाँ पे केवल अंतर्वाह बहिर्वाह का ही फर्क है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एन ए प्लस का अंतर्वाह और डिम झिल्ली का विध्रुवण। Option number C correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका गैलापागोस द्वीप में डार्विन के आपके या फिल इन द ब्लैंक्स में करना का एक उदाहरण, तो उत्परिवर्तन का उदाहरण है या अभिसारी विकास का उपयोग अनुपयोग की अवधारणा या अनुकूली विकिरण का एडेप्टिव रेडिएशन का है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका adaptive radiation, option number D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कुछ एक वायरसों के लिए टीका लगाए गए व्यक्ति को तो फिल इन द ब्लैंक्स में क्या प्राप्त हो जाती है? उनको प्राकृतिक सक्रिय प्रतिरक्षा प्राप्त हो जाती है, प्राकृतिक निष्क्रिय प्रतिरक्षा, कृत्रिम निष्क्रिय प्रतिरक्षा या कृत्रिम सक्रिय प्रतिरक्षा। करेक्ट आंसर होगा आपका इसमें आर्टिफिशियल एक्टिव इम्यूनिटी प्राप्त हो जाती है जो वायरसों के लिए टीका लगाए गए व्यक्ति को। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये AIIMS B S C nursing और पैरामेडिकल के लिए काफ़ी यूजफुल है। तो आपके ये थर्टी क्वेश्चंस हैं, ये फिजिक्स, ये आपके बायोलॉजी के जो पूछे जाएंगे, ये आपके नर्सिंग पैरामेडिकल दोनों के लिए हैं। तो इनमें से आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए हैं आप ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट न्यू वीडियो में नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।